नमस्कार, स्वागत है आपका मेरे YouTube channel iTi360Degrees में। जिन छात्रों ने प्रोविजनली एडमिशन ले लिया है NSTI W Mumbai में, तो फाइनल एडमिशन की जो तिथि है वो आ गई है। ऑफिशियल वेबसाइट पे उसका नोटिफिकेशन जो है वो आप डाउनलोड कर लेना। कैसे डाउनलोड करना है, ऑफिशियल वेबसाइट क्या है, क्या उसमें मेन पॉइंट्स लिखे हुए हैं, मैं इस वीडियो में आपको बताऊंगा। तो सबसे पहले आप ऑफिशियल वेबसाइट देख सकते हैं। आप यहां पर ऊपर सर्च, सर्च बॉक्स में देखना है आपको, तो आप देख लीजिए इसमें लिखा है N S T I W Mumbai dot D G T dot G O V dot in. तो इस पर आप जैसे ही नीचे जाएंगे तो नीचे जाने के बाद यहाँ पर आपको दिखेगा व्हाट्स न्यू। तो इसमें आप व्हाट्स न्यू में आप यहाँ पर, अ, चेक करेंगे तो इसमें आपको ये वाला डाउनलोड करना है, all CITS trainees taking admission 2020 at NSTI women Dadar Mumbai should be report on 11 January 2021। तो मैं इसको डाउनलोड कर लेता हूँ। तो ये तो आपको पता चल गया है यहाँ से कि एन एस टी आई, अ, जो वुमेन एन एस टी आई में 11 जनवरी को आपको रिपोर्ट करना है। तो यहाँ पर लिखा भी है कि 11 जनवरी को आप लोगों को रिपोर्ट करना है। क्या क्या लेके आना है कि they should bring medical certificate, uh, and free from any COVID related symptoms from their respective place as per the prescribed format given in the website। मतलब आपको एक मेडिकल सर्टिफिकेट लेके जाना है जिसमें कोविड रिलेटेड जितने भी आपके सिम्टम्स है उससे आपको फ्री होना चाहिए। एम बी बी एस या उससे, अ, ऊपर के डॉक्टर से आप ये बनवा सकते हैं मेडिकल फिटनेस सर्टिफिकेट। और आपको सारे, अ, जो भी, अ, कैंडिडेट हैं या ट्रेनीज़ हैं उनको सैनिटाइज़र जो है वो कैरी करके लाना है, साथ में ही फेस मास्क कैरी करके लाना है, अपने साथ लेके जाना है। और कोई भी अगर आपको, अ, सिम्टम्स अगर कोविड रिलेटेड दिखेंगे तो आपको वहाँ पर क्वारंटाइन किया जाएगा। तो ये सारी चीज़ें यहाँ पर लिखी हैं। और साथ में ही आरोग्य सेतु ऐप के बारे में भी यहाँ पर लिखा है कि अपने मोबाइल में आरोग्य सेतु ऐप डाउनलोड करके ले जाएंगे। और student should immediately report to hostel warden if suffering from any COVID related symptoms. यदि कोविड रिलेटेड कोई भी सिस्टम, अ, आपको सिम्टम्स वहाँ पर पाए जाते हैं तो वार्डन से आप संपर्क करेंगे। तो ये तो हो गए कि जनरल गाइडलाइंस है, बाकी आपको सर्टिफिकेट लेके जाना है। तो आपको सर्टिफिकेट में प्रोविजनल एडमिशन की स्लिप मिली होगी, वो आपको लेके जाना है। साथ में ही आपको eighth class, tenth class, twelfth class की मार्कशीट और सर्टिफिकेट दोनों लेके जाना है, ओरिजिनल फोटो कॉपी। साथ में आपको 4 कलर्ड फ़ोटो लेके जाना है। और उसके बाद आपको लेके जाना है एक आधार कार्ड ले जाना, फिर आईटीआई की मार्कशीट और सर्टिफिकेट लेके जाना जिसका आईटीआई है। और उसके बाद कास्ट सर्टिफिकेट लेके जाना है आपको। फिर आपको अगर कोई अपीयरिंग का छात्र है तो अपने आईटीआई से बोनाफाइड बनवा के लेके जाएंगे। यही सारी चीज़ें हैं जो डॉक्यूमेंट्स के रूप में लेके जानी है। बाकी जितनी फ़ीस पेंडिंग है उसको भी आपको लेके जाना है। तो आप ये सब चीज़ें, अ, समझ गए होंगे कि आपको क्या क्या लेके जाना है। जो डॉक्यूमेंट्स आप प्रोविजनल एडमिशन के समय लेके गए थे वही आपको डॉक्यूमेंट्स फिर से फाइनल एडमिशन के लिए मुंबई जाना है, वहाँ भी लेके जाना है। और आशा करते हैं कि इस वीडियो में दी गई जानकारी आपको सारी समझ में आ गई होगी। आप 11 जनवरी तक जाके एडमिशन ले लीजिए और वहाँ पर क्लासेस जो हैं वो 11 जनवरी से स्टार्ट हो जाएंगी। तो आपको पीडीएफ कैसे डाउनलोड करना है मैंने आपको बता ही दिया। ऑफिशियल वेबसाइट पे व्हाट्स न्यू में आप पीडीएफ डाउनलोड कर लीजिए। ऑफिशियल वेबसाइट है NSTIW Mumbai dot D G T dot G O V dot in. P D F download करने के बाद आप उसको पढ़ लीजिएगा, सारी चीज़ें आपको समझ में आ जाएंगी। फिर भी आपको कुछ समझ में ना आता है तो आप कमेंट करके पूछ सकते हैं, हम आप, आपको समझाने की कोशिश करेंगे। ये वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक कर दीजिए, चैनल पर पहली बार आए तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। इस वीडियो में बस इतना ही, धन्यवाद।